राधे राधे। मेरे प्यारे भाइयों, बहनों, माताओं व बंधुओं, Sanskar Ki Baatein चैनल में आपका स्वागत है। बंधुओं, आज मैं अपनी वीडियो में आपको बताने जा रही हूँ साल का आखिरी चंद्र ग्रहण कब लगने जा रहा है। बंधुओं, 2023 में साल का आखिरी चंद्र ग्रहण लगने जा रहा है, जो कि शरद पूर्णिमा की रात्रि को लगेगा। बंधुओं, 28 अक्टूबर की रात लगने वाला ये चंद्र ग्रहण भारत में भी दिखाई देगा। भारतीय समय अनुसार 28 अक्टूबर का चंद्र ग्रहण भारत में रात साढ़े ग्यारह बजे से आरंभ होगा और रात्रि दो बजकर चौबीस मिनट पर समाप्त हो जाएगा। बंधुओं, अंतिम चंद्र ग्रहण 28 अक्टूबर की रात को शरद पूर्णिमा की रात को लग रहा है। बंधुओं, इसका सूतक 9 घंटे पहले लगेगा। बंधुओं, सूर्य ग्रहण का सूतक 12 घंटे पहले लगता है, जबकि चंद्र ग्रहण का सूतक 10 घंटे पहले लगता है। बंधुओं, 28 अक्टूबर की रात को यह साल का आखिरी खंडग्रास चंद्र ग्रहण है, जो कि भारत में भी दिखाई देगा। बंधुओं, आपको चंद्र ग्रहण लगने के 9 घंटे पहले से लेकर ग्रहण की अवधि तक सूतक का पालन करना होगा। ऐसे में आपको मैं कुछ नियम बताने जा रही हूँ। चंद्र ग्रहण लगने के 9 घंटे पहले ही सूतक लग जाएगा। सूतक काल का अर्थ है ऐसा समय जब पृथ्वी पर प्रकृति संवेदनशील स्थिति में होती है। ऐसी स्थिति में किसी अनहोनी की संभावना बढ़ जाती है, इसलिए सूतक की अवधि को अशुभ माना जाता है। इसके कुछ नियम हैं। बंधुओं, गर्भवती महिला को सूतक और ग्रहण काल में विशेष सावधानी बरतनी चाहिए। इस समय गर्भवती महिला को घर से बाहर नहीं जाना चाहिए और तेज धार या नुकीली चीजों के इस्तेमाल से बचना चाहिए। सूतक के दौरान पके हुए भोजन को ग्रहण नहीं करना चाहिए।
साथ ही ग्रहण के दौरान भी खाना पीना वर्जित माना जाता है। घर पर तुलसी का पौधा हो तो इसे सूतक लगते ही स्पर्श करने से बचना चाहिए। सूतक काल में ना ही तुलसी की पूजा करें और ना ही जल डालें। सूतक काल में भगवान की प्रतिमा को भी स्पर्श नहीं करना चाहिए। सूतक लगते ही मंदिरों के कपाट बंद कर देने चाहिए। बंधुओं, सूतक काल में गर्भवती महिला को अपनी चोटी भी नहीं बनानी चाहिए और ना ही कुछ काटना चाहिए। और जब चंद्र ग्रहण समाप्त हो तो दान अवश्य करें। इससे ग्रहण के दुष्प्रभाव दूर हो जाते हैं। चंद्र ग्रहण के बाद आप चावल, दूध, शक्कर, चांदी की वस्तुओं का भी दान कर सकते हैं। बंधुओं, चंद्र ग्रहण समाप्त होने के बाद क्या करें? चंद्र ग्रहण समाप्त होने के बाद सबसे पहले स्नान करें। उसके बाद पूरे घर में गंगा जल का छींटा दें। चंद्र ग्रहण के दौरान और ग्रहण समाप्त होने के बाद चंद्र ग्रहण से संबंधित मंत्रों का जाप बहुत फलदायी होता है। ग्रहण समाप्त होने के बाद घर के समीप किसी मंदिर में जाकर पूजा करें और घर पर भी पूजा करें। कहा जाता है, ग्रहण समाप्त होने के बाद गाय को रोटी खिलाने से शुभ फल की प्राप्ति होती है। ग्रहण समाप्त होने के बाद तुलसी जी के पास घी का दीपक जलाएं। इससे नकारात्मकता दूर होती है और घर में खुशहाली आती है। बंधुओं, यदि आप चंद्र ग्रहण के दिन सावधानियों का पालन करेंगे तो आप पर चंद्र ग्रहण का किसी प्रकार का कोई दोष नहीं लगेगा। बंधुओं, यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करने के साथ साथ शेयर अवश्य करना। धन्यवाद। राधे राधे, जय श्री कृष्णा।